दोस्तर मस्कार, आज की इस वीडियो में मैं लेकाया हूँ बिहार करेंट अफेर्श का ये चौथा पार्ट, इस पार्ट में कुलमिला के परशनों के संक्या है 50, जैसा कि आप सभी को बता है कि इससे पहले ओल्डेडी तीन पार्ट चैनल पे अपलोड हो चुका है, जिसमें परशनों के संक्या 50, 50 ते, यानि कि कुलमिला के 150 परशन यहां पर बिहार करेंट अफेर्श का आपको दिया जा चुका है, तो इस चौथे पार्ट में हम देखेंगे कुलमिला के 50 परशने, और आप सभी को बता दों कि ये सभी परशन जो है ये बिहार करेंट अफेर्श क करेंगे, उसका सूचना सबसे पहले आप तक पहुंचेगा और वीडियो को आप देख पाएंगे, और इस सभी परशन के पीडियाप के लिए आप मारे टेलिग्राम गुर्प को जोइन करें, और शाथ है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं, वहां प सभी पीडियो का लिंक दिया जाता है, तो चले सुरू करते हैं, सबसे पहला प्रशन यहां पर होगा, 150 नमर प्रशन क्योंकि यहां पर मैं 150 तक आपको कवर करा चुगा हूँ, तो एक से क्यावन नमर प्रशन है कि बिहार में प्रदोहन मंतरी फसल बीमा योजना के तहत, बिहार सरकार के द्वारा कौन सी योजना चलाए जा रही है, तो बिहार में प्रदोहन मंतरी फसल बीमा योजना के तहत, बिहार सरकार के द्वारा फसल सायता योजना नमक ये की योजना चलाए जा रही है, तो इसे ध्यान देखिए, उसवात नेक्स प्रशन है, बिहार के कितने जीलों में किरशी विभाग के द्वारा साजन की खेती के लिए योजना तयार की गई है साजन एक सबजी है उसी के खेती के लिए एक योजना तयार की गई है तो ये योजना चो तयार की गई है किरशी विभाग के द्वारा बिहार के 17 जीलों में शुरू की जाने की योजना तयार की गई है अब असवाद नेक्स प्रशन है कि बिहार के किस विश्विद्याले के छात्र के द्वारा मेनी इंक्यूबेटर का अविश्कार किया गया है तो ये हाल ही में बिहार के रशीव स्विध्याले भागलपूर के चात्र के द्वारा मेनी इंक्यूबेटर का अविश्कार किया गया है नेक्स प्रशन है बिहार के किस जीले में उत्तर बिहार का पहला ओटोमेटिक पावर सबस्टेशन अस्थापित किया जाएगा तो ये मुझफर पूर में अस्थापित किया जाएगा देखे ये सभी जो कर्रेंट अफेर्स हैं आपके लिए काफी महत्तर पूर्ण है आने वाले समय में किसे भी competitive exam में आपको ये देखने को मिल सकता है तो CBSC यनि केंदरिया माद्यमिक सिक्षा बोट के द्वारा इसमाईल विद्याले नामा की योजना शुरू किया गया भी हाले में नेक्स प्रशन है पटना में पटना के गाडियों में CNG किट लगाने पर सरकार द्वारा कितना रुप्या सबसीडी दिया जाएगा तो 40,000 रुप्या सबसीडी के तौर पर दिया जाएगा नेक्स प्रशन हाली में केंदर सरकार के द्वारा किर्शी में गुड रैंकिंग जारे क्या गया इसके तहत बिहार को देश में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ तो बिहार को इसमें गुड रैंकिंग जो कि किर्शी का गुड रैंकिंग था उनमें 4 था स्थान बिहार को प्राप्त हुआ है अब उसके नेक्स प्रिशन है बिहार में पॉलियो के तरज पर किस बिमारी की वैक्सिन लोगों को दिया जाएगा तो इसका नाम है जाफानी इनफेसे इनशेफलाइटिस इसका वैक्षिन दिया जाएगा तो उस बात का अब ध्यान लखिएगा अब उसके बाद हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ कि अगर आप गरवेठे बिहार में आजी थनवले देर ना कीजे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक आउट कीजे वहाँ पे सभी फीडियाप को वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं आप सस्ती कीमतों पर यह पीडियाप आपके लिए एवलेबल कराया जाता है आप वहाँ पर जाके से करेच सकते हैं चल्दे आम आगे नाम किया तो सत्तरवे मौहिनुल हक फुटबॉल टूनामेंट में पटना चिलाने खिताब अपने नाम किया नेक्स प्रस्ने हाल ही में बिहार में राश्टिय जन्संग्या रजिश्टर का कारे कब से सुरू किया जाने का निरने लिया गया था यह जो निरने लिया गया थ चलिए उसको आदम बढ़ते हैं नेक्स प्रश्न पे नेक्स प्रश्न है कि बिहार के किस खिलाडी को विश्व रगबी की ओर से 2019 के लिए अंतराष्टी योगा खिलाडी पुरुष्कार दिया गया इस प्रश्न का राइट अंसर है स्वीटी कुमारी नेक्स प्रश्न है हाली में बिहार के किस व्यक्ति को चिकेतसा जगत में उलेखनिय योगदान के लिए उत्तर प्रदेश में अस्प्रिशेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया इसका राइट अंसर होगा डाक्टर रजनीश राज को उत्तर प्रदेश में अस्प्रेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया अप्रिशेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया ध्यान देखेगा उत्तर प्रदेश में अप्रिशेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया डाक्टर रजनीश राज को जिक हैसा जगत के छेत्र में उलेकने योगदान के लिए यह बिहार कि रहने वाले थे अगला प्रशन है कि बिहार के किसा व्यक्ति को उत्तर पर्देश के मुक्हिमंतरी योगी आधितिनात के दवरा भारत भारति शमवान से शमवान्थ के आगया है तो उसा किरन को उत्तरपरदेश के मुख्य मंतरी योगी अदितिनात की द्वारा भारत-भारती शम्बान से शम्बानित किया गया उसा किरन अब उसका अब नेक्स प्रशन है कि बिहार के कितने जीलों में बिहार के शीवी स्विध्याले भागलपूर के दुआरा बायो टेक किसान हब बनाया जाएगा तो ये छे जीलों में बनाने का निरने लिया गया है तो इसे ध्यान रखेगा अब उसको आदम पढ़त इप्रश्कार से समन्दित होते हैं तो पुस्पक भठाचारी को अभी हाली में ये अवाट दिया गया है अगला प्रशन हाली में खगेंद्र ठाकूर का नेदान हो गया वह क्या थे खगेंद्र ठाकूर एक शाहिद दिकार थे नेक्स प्रशन है हाले में प्रदानमंत्री जी का कारिक्रम परिच्छा परिच्छा कारिक्रम में बिहार के एक मात्र छात्र ने भाग लिया जिसका नाम किया था तो इसमें बिहार के एक मात्र चातर ने भाग लिया था इसका नाम था जूली सागर नेक्स प्रश्ण है कि बिहार बागवानी विकास सोसाइटी किर्शी विभाग के दौरा तीन दिवस्य सरकारी मौत सब 2020 का जन हाल ही में कहां का किया गया तो ये बिहार बागवानी विकास सोसाइटी किर्शी विभाग के दौरा तीन दिवस्य सरकारी मौत सब 2020 का जन हाल ही में पटना में किया गया अब उसकार नेक्स प्रशन है कि बिहार में छारिय तथा लवन युक्त खेती की मिट्टी का सरकार अपने खर्चों पर इलाज करेगी इसकी सुरवात किस जीले से क्या गया तो यहां पर दियान रखेगा सिवान और मुझबफर पूर जीले से इसकी सुरवात किया गया है अब नेक्स प्रशन है कि हाल ही में अंदर प्रदेश में आयजित पच्पनमी राष्टिय स्कूल भारतुलन परतियोगिता में बिहार के किस खिलाड़ी ने शौर्ण पदग जीता है अब नाम याद रखेगा कनिया कुमार ये अंदर प्रदेश में आजित पच्पनमी राष्टिय स्कूल भारतौलन परतियोगिता में बिहार की वर से श्वर्ण बदक जीता है नाम याद रखेगा कनिया कुमार नेक्स परदेश में हाल ही में फॉर्ण फॉर्ण के दौ़ारा फॉर्ण में बिहार के किस वेकती को अस्थान मिला है तो आप नाम याद रखेगे कनिया कुमार और प्रशांत किसोर फॉप्स के द्वारा जो मैगजिन चारी की गई है उसमें 20 ससक्त लोगों के सूजी में बिहार के कनिया कुमार और प्रशांत की सोर का नाम सामिल किया गया है यह काफी महत्तपूर्ण प्रश्ण है इस प्रश्ण को आप ध्यान रखेगा हो सकता है आने वाले समय में यह प्रश्ण आप से किस एक्जाम में पूछ लिया जाए अब उसवाद हम बढ़ते हैं नेक्स प्रश्ण में यहाँ पे हमारा अगला प्रश्ण है कि हाल ही में बिहार का पहला हाई सिक्योरिटी जेल किस जिले में बनाया जा रहा है तो ये भागलपूर में हाई सीक्योरिटी जेल का निर्मान किया जा रहा है बिहार का पहला हाई सीक्योरिटी जेल नेक्स प्रशने हाल ही में बिहार में हाल ही में दिव्यांगों के लिए नीजी सेक्टर में कितने प्रतिसत सीटें अरक्षित किया गया है बिहार में नेक्स प्रशने हाल ही में सरकारी स्कुलों के मध्यान बोजन की रैंकिंग में बिहार का कौन सा जीला प्रतामस्थान प्राप्त किया है तो रोतास जीला मध्यान बोजन के रैंकिंग में प्रतामस्थान प्राप्त किया है उसका बाद नेक्स प्रशने है बिहार क समतावाले परिष्ण भवन का निर्बान किया जाने की घ्षना किया गया है ये भी प्रष्ण महत्तपूर्ण है अब उसकार नیंक्स क्रूशने हाल ही में पिहार का दोसरा राच्टिय अभ्याक्र अभ्याऌरंड निरुने लिया गया है उसका अगला प्रशन है 179 प्रशन हाल ही में किस व्यक्ति को International Educationalist Award से समानित किया गया है जो एक बिहारी है तो इसका नाम है महेंदर कुमार धियान रखिएगा इसे समानित किया गया है वही हाल ही में अगला प्रशन हाल ही में किसके द्वारा बिहार म का विमोचन क्या गया तो ये मीतला भारती नामक सोध पत्रिका का विमोचन क्या गया है मैं थले साहित संस्थान के द्वारा तो ध्यान रखीगा अब अगला प्रश्ण हाल ही में बिहार के किस जीले में पोटास पाइराट से ताथा चूना पत्थर का एक विसाल खनीज तो ये रोहतास में मिला है अगला प्रशने हाल ही में बिहार के किस अभिनेत्री का निदन हो गया जो कि शेकपुरा जीले की रहने वाले थे तो अभिनेत्री कुम-कुम नेक्स प्रशने हाल ही में स्मार्ट इंडियन हैक्थान में बिहार के किस संस्थान को पहला अस्थान प्राप्त हुआ है तो MIT मुझफर पूर को स्मार्ट इंडियन हैक्थान में पहला अस्थान प्राप्त हुआ है चलिए उसका दाम आगे बढ़ेंगा अगला प्रशन है हाल ही में बिहार के जीलों में किस कीड़े ने हामला किया तो बिहार के जीलों में भी हाल ही में लीफ वेबर नामकीला ने हामला किया था अगला परशन है कि बिहार में केमूर के पहाड़ियों के दरगत जंगलों को टाइगर रिजर्व घुफसित किया जाने का निरने किया गया है यह किस जीले का हिस्सा है तो यह रोहतास जीले का हिस्सा है अगला प्रशन है हाली में बिहार के किस वेक्ति का चेन वर्ल्ड आईटी की और शे हंगरी में आजित होने वाले वर्ल्ड कॉन्फरेंश ओन इंजिनरिंग एंड टेकनलोजी में किया गया था तो इसका नाम याद रखे अजीत सी अगला प्रशन है बिहार विदान सबाद चुनाव में कारे रत चुनाव करमी को चुनावी ड्यूटी के दोरान मौत होने पर परिजनों को कितने लाग रुपया देने की हाली में गोशना किया गया था तो 30 लाग रोपिया देने का घोशनय क्या गया था 30 लाग का वीमा क्या गया था अगरा पूशन heure है बिहार के कि इस इंजिनिरिंग कॉलेज को देश में कॉलेज स्रिनी में 26वा स्थान प्राप्त हुआ है तो IIT पटना को कॉलेज स्रेनी में संपूर्ण भारत में 26 स्थान प्राप्त हुआ है नेक्स प्रशने हाली में बिहार सरकार ने किस राज्य में तीन दिवस्य बिहार महुत्सव का आयजन करने का निरने लिया था अब उसकार नेक्स प्रशन है आयोध्यापती, स्री राम और रामायन से जुड़े हुए दुनिया भर के दस्तावेजों को संक्लित कर एक विश्यस परकार के विश्यो रामायन महाकोस बनाया जा रहा है इसके संपादक मंडल में बिहार के किस वेक्ति को समिलित किया गया है तो बिहार के किस वेक्ति को समिलित किया गया है यह प्रशन इसका राइट अंसर है डाक्टर शाकेत सहाई इन्हें इसमें सामिल किया गया है उसका नाम क्या है तो आप नाम याद रखेगा Global Encyclopedia of Ramayan नेक्स प्रशने हाल ही में की गई कोशना के अनुसार शंपूर्ण देश के 25 रेलवे स्टेशन का निजी करन क्या जाएगा इसमें पुर्व मध्र रेलवे के कितने स्टेशन को सामिल क्या गया है तो पुर्व मध्र रेलवे के 5 स्टेशन को इसमें सामिल किया गया है आज के इस वीडियो का प्रशन है की पुर्व मध्र रेलवे का मुखः약 का है आप इस वीडियो के comment box में जाएएगा वहाँ पे आप comment करके बताएगे कि पूर मद रेलवे का मुझ्य हले कहा है अगला प्रशने हाल ही में बिहार की किस जीले के च्छात्रों द्वारा बनाया गया अगला प्रशने है 144 नबर प्रशने हाल ही में की गई गोशना के अनुसार बिहार में किस नदी के किनारे हरवल कोरिडोर विक्सित किया जाएगा तो गंगा नदी के किनारे बिहार में हरवल कोरिडोर विक्सित किया जाएगा अभी हाल ही में ऐसा गोशना किया गया है उस बात नेक्स प्रशने है यहाँ पर हमारा 155 नबर प्रशने बिहार में कहां पर दस राज्यों के लोक शेवा आयोग के अध्यक्ष की बैठक का आयोजन हाली में किया गया तो ये बोध गया में भी हाली में किया गया था अगला पुशने है कि हाल ही बिहार के किस जीला में मंदार महुतसव का आयोजन क्या गया गया है ? तो ये बाँका में क्या गया है ? नेक्स प्रशने बांस की खेती को बढ़ावा देने के लिए राज में कितनी अस्थानों पर बांस की नरसरी लगाए जाने की हाले में घोशना किया गया है तो पूरी राज में 60 अस्थानों पर नरसरी लगाए जाने की घोशना किया गया है बांस के अगला प्रशने बिहार के किस जीले में बेटी के जन्म लेने पर बदाई संदेश के साथ-साथ प्रसस्ती पत्र देने की सुरुआत हाल ही में की गई तो ये बांका में क्या गया अगला प्रशन है बिहार के किस वेक्ति को नन्ही परी लिटल मिस इंडिया 2019 में रणर अपका खिताब हाल ही में मिला है तो ये वैदिका रक्षिता ये नाम आप याद रखेगा उसके बाद नेक्स प्रशन है यहाँ पर बिहार के किस जीले में परसिद्ध सहनाई वादत बिश्मिल्ला खां के नाम पर संस्कृतिक विश्विद्याले के स्थापना किये जाने का निरने लिया गया है तो बक्षर में ये उस्ताद बिश्मिनलाखा के नाम पर संस्कृतिक विश्विद्याले बना जाने का निरने लिया गया है तो राइट अंसर है बक्षर तो यहाँ पर मैंने आपको एक से क्यावन से लेकर 200 तक के प्रशनों को जो कि विहार क्रेंडे फैर्श के प्रशने थे वह आप लोगों को कवर कराया तो आपको एक बार पुना बता दूँ कि अगर आप इसका पीडियाप लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक के दिया गया है आप वहाँ पर जाकर यह सभी फीडियाप जो यहाँ पर लिखा गया है आप सभी फीडियाप को वहाँ से जाके खरीच सकते हैं और साथ हैं जो मॉक टेस्ट लाया जा रहा है बीपेस्ट प्री के लिए BPSC pre-exam के लिए जो कि 6 सर्फ में BPSC अभी IG थनवाली है तो इसके लिए लगवग आपको 20 प्लस mock test यहाँ पर मिलेगा तो उसका भी यहाँ पर एक WhatsApp नमर दिया गया है अगर आप इसे test stage को join करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप test stage लिएक के उस WhatsApp नमर पर message करेंगे तो आपको सारे detail भी दी जाएगे तो आज के इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक है लिए धन्नवाद